और मध्य प्रदेश में अब स्कूली बच्चों की मुसीबतें कम होंगी, क्योंकि अब टेंट और खुले में बच्चे नहीं पढ़ेंगे। स्कूल शिक्षा मंत्री राव उदय प्रताप सिंह का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि ग्रामीण इलाकों के स्कूल भवन दुरुस्त किए जाएंगे, ऐसे स्कूल भवनों की सूची तैयार की जा रही है, सुविधाओं के साथ स्कूल भवन तैयार किए जा रहे हैं। दरअसल ग्रामीण इलाकों के जो स्कूल होते हैं, जो स्कूल भवन होते हैं, वो काफी ज्यादा खराब होते हैं, लेकिन अब ऐसे स्कूल भवनों की सूची बनाई जाएगी। बयान सामने आया है स्कूल शिक्षा मंत्री राव उदय प्रताप सिंह का। उन्होंने कहा कि ग्रामीण इलाकों के जो स्कूल हैं, जो भवन हैं, जो खराब हो चुके हैं, उनकी सूची तैयार की जा रही है और सुविधाओं के साथ अब स्कूल भवन तैयार किए जाएंगे।
हमारे साथ स्कूल शिक्षा मंत्री हैं राव उदय प्रताप सिंह, उन्हीं से बात करेंगे। सर, प्रदेश में बीते कई सालों से जो सरकारी स्कूल है, खास करके ग्रामीण इलाकों की बात करें सर, उनके पास खुद के भवन नहीं है, कहीं टेंट के नीचे लगते हैं, बारिश में बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है, उसको लेकर क्या कुछ आपके पास प्लानिंग है उनको शिफ्ट करने को लेकर?
स्कूल एजुकेशन में लगातार भारत सरकार भी है और प्रदेश की सरकार लगातार काम कर रही है। और ये बात सही है, चूँकि स्कूल भवनों की संख्या हजारों में है, प्रदेश भी बड़ा है, लगभग हम लोग पचासी अठासी लाख बच्चों को शिक्षा देने का काम करते हैं सरकारी क्षेत्र में। तो अभी मैं लगातार इसको एक डेढ़ माह से कि कहाँ पर स्कूलों की जो जर्जर हालत है उनको कंडम घोषित करके उनको अलग करें, उन पर नए भवन के लिए हम उनको पैसा देने का काम पूरी तैयारी चल रही। माननीय मोहन यादव जी की सरकार में सर्वोच्च प्राथमिकता पर है और इसके लिए आवश्यक बजट भी उन्होंने उपलब्ध कराया है। और हम लोग अभी हमारा फोकस है कि प्राइमरी शिक्षा में या मिडिल स्कूल में जहाँ पर भवन आदि नहीं है वहाँ बेहतर व्यवस्था त्वरित तरीके से जल्दी कैसे हम दे सकते हैं, उसको सर्वोच्च प्राथमिकता पर हमने रखा है।
तुरंत तो नहीं हो सकता, लेकिन कोई समय सीमा निर्धारित की होगी, कितने आ, समय?
नहीं, आप आप देखिए, आज अगर हम पैसा इस महीने में भी हम आवंटन देते हैं, स्वाभाविक रूप से एक से डेढ़ साल का समय उनको बनने में लगता है और ये हमेशा से चला। आप आज के पंद्रह साल पहले का आप इंफ्रास्ट्रक्चर देखो एजुकेशन डिपार्टमेंट का, आज देखो करोड़ों रुपए के हायर सेकेंडरी के भवन पहले नहीं होते थे, अब बन रहे हैं और हम लोग उसको और तेज़ी से आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। और जो हमारी शालाएँ हैं उनको एकीकृत कर रहे हैं, जहाँ एक ही गांव में मिडिल स्कूल और प्राइमरी अलग अलग थे, उनको इकट्ठा एक कैंपस में करेंगे, बाउंड्री वॉल आदि देंगे। तो ये सतत चलने वाला सिलसिला है। चूँकि प्रदेश बड़ा है, हम नए भवन आज दे रहे हैं, लेकिन तीस साल पहले जो भवन बने थे वो नए बनने की तैयारी में आ गए। साइकिल है ये, इसको थोड़े इसकी गति तेज करने की आवश्यकता है। माननीय मुख्यमंत्री जी का भी स्पष्ट मत है कि हम इसको हमारे जो छोटे स्कूल्स हैं, रिमोट एरियाज़ के गांव हैं, खासकर ट्राइबल सेक्टर जैसे डिंडोरी है, बालाघाट है, मंडला, अलीराजपुर, झाबुआ, इस तरह के ज़िलों में भी हम प्राथमिकता से वहाँ पर भवन आदि स्वीकृत कराएं। हम लोग संपर्क में हैं, विधायकगण से भी बात कर रहे हैं और डिपार्टमेंट के लोगों से भी बात करके और उसको सूचीबद्ध करने का काम कर रहे हैं।
तो ये हमारे साथ स्कूल शिक्षा मंत्री हैं जिन्होंने यही कहा है कि लिस्ट तैयार हुई है और उसमें सुधार को लेकर जो दिशा निर्देश हैं वो दिए गए हैं, समय सीमा भी निर्धारित की गई है ताकि जल्द से जल्द जो बच्चे हैं उनको स्कूल भवन मिल सके और पूर्ण सर्व सुविधाओं के साथ बच्चे वहां पर पढ़ाई कर सकें। वीडियो जर्नलिस्ट अश्विनी सिंह के साथ रंजना दुबे, बंसल न्यूज़, भोपाल।